हेलो बच्चों, मेरा नाम है SantoshKumarSrEducator और मैं सीनियर एजुकेटर हूँ NewAgeCoaching में। और आज मैं आप सब लोगों को जो चैप्टर पढ़ाने जा रहा हूँ ये है lesson number fourteen, lesson number चौदह, और इसका नाम है इसका नाम है Netaji Subhash Chandra Bose. क्या सुना आपने नाम? Netaji Subhash Chandra Bose. तो आज हम लोग Netaji Subhash Chandra Bose के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। और ये चैप्टर पढ़ने के बाद में आ, कभी भी अगर एग्जाम्स में पूछा जाता है, ऐसा कहा जाता है कि आपको एक एसे लिखना है netaji के बारे में, you can write it. Okay, so we are going to start the chapter. Subhash Chandra Bose was a great freedom fighter. He was also known as Netaji. तो बच्चों, आप फ्रीडम फाइटर शब्द समझ रहे हो? फ्रीडम फाइटर का मतलब होता है स्वतंत्रता सेनानी, वे लोग जिन्होंने हमारी देश की स्वतंत्रता दिलाने के लिए अंग्रेज़ों के साथ में लड़ाइयाँ लड़ी। लड़ाई लड़ने का मतलब है बिल्कुल गोली बंदूक लाठी इन सब चीज़ों से मुक्के मुक्के वाली लड़ाई ही नहीं, उनका विरोध करना, वो भी तो एक लड़ाई थी ना। तो यहाँ हम बातें करेंगे subhash चंद्र बोस जी के बारे में। तो subhash चंद्र बोस जी के बारे में क्या लिखा है कि वे एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। He was a great freedom fighter. He was also known as Netaji. उनको सब लोग netaji के नाम से भी पुकारते थे। He was born on twenty third January eighteen ninety seven in a Hindu family in Cuttack, Orissa. तो बच्चों, ये बात है कि netaji का जन्म कहाँ हुआ था। तो एक्चुअली में netaji का जन्म तेईस जनवरी अट्ठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। और कहाँ हुआ था? उड़ीसा। उड़ीसा जान रहे हो ना आप, बिहार के बंगाल के बाद में ये स्टेट है उड़ीसा, उसी में कटक में एक हिंदू परिवार में इनका जन्म हुआ था। His father's name was Janaki Nath Bose and his mother's name was Prabhavati Devi. उनके पिताजी का नाम क्या था? जानकी नाथ बोस, और उनकी माताजी का नाम था प्रभावती देवी। तो बच्चों, अभी तक जो हम लोगों ने ये पहले पैराग्राफ में चार पांच लाइंस की पढ़ाई की, इसके बेसिस पर कुछ एक क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में हो सकते हैं, चैप्टर के आखिर में भी हो सकते हैं कि who was Netaji, Netaji के नाम से किसको जानते हैं, netaji का जन्म कब हुआ, ये भी पूछा जा सकता है। netaji का जन्म कहाँ हुआ, ये भी पूछा जा सकता है। और एक सवाल ये भी हो सकता है कि what was the name of the parents of Netaji, Netaji के माता पिता का नाम क्या था। Okay, he was a very brilliant student in the school. ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है और बहुत ही इंस्पायरिंग बात है netaji के बारे में कि netaji एक महान फ्रीडम फाइटर तो थे ही, लेकिन वो अपने स्कूल के दिनों में, चाइल्डहुड में, स्कूल कॉलेज के दिनों में जब वो पढ़ाई कर रहे थे, स्टूडेंट थे, he was very brilliant student, वो बहुत तेज विद्यार्थी थे।
He completed his schooling from Cuttack, matriculation from Calcutta, now Kolkata, and B A from the University of Calcutta in nineteen eighteen. अब ये बातें बताई जा रही हैं उनकी पढ़ाई के बारे में कि उन्होंने अपना स्कूल एजुकेशन ख़त्म किया कटक से, मैट्रिकुलेशन उन्होंने कहाँ से किया, कलकत्ता से किया, जो कि आजकल के समय में कोलकाता नाम से जाना जाता है। And he had completed his B A from the University of Calcutta in nineteen eighteen. उन्होंने अपना B A, bachelor of arts graduation की डिग्री उन्होंने कलकत्ता से उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी में पूरा किया था, यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता से। Later, later his father sent him to England to appear in the Indian Civil Services examination. तो बच्चों आजकल के समय में भी सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशंस होते हैं ना, आपने सुना होगा यू पी एस सी का examination, Union Public Service Commission, B P S C, Bihar Public Service Commission. तो ये बात बताई जा रही है कि चूंकि उस समय तो हमारा देश आज़ाद नहीं था, तो इसलिए उस समय में इंडियन सिविल सर्विसेज का एग्जामिनेशन इंग्लैंड में हुआ करता था, और आजकल अपने यहाँ आई ए एस का एग्जामिनेशन अपने ही देश में होता है। ये जो मैंने बताया ना यू पी एस सी का एग्जामिनेशन, बी पी एस सी का एग्जामिनेशन, तो इसमें से जिन बच्चों का, जिन स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हो जाते हैं वे आई ए एस अधिकारी बनते हैं। तो उस समय में आई सी एस का एग्जामिनेशन भी बहुत बड़ी बात रही होगी और बिल्कुल बड़ी बात थी, तभी तो इनके पिताजी ने subhash chandra bose जी को आई सी एस का एग्जामिनेशन देने के लिए कहाँ भेजा, उन्हें लंदन भेजा, लंदन, इंग्लैंड भेजा। और आई सी एस का फुल फॉर्म क्या है बच्चों? यह है Indian Civil Services. He passed and joined the service, but soon he resigned from the Indian Civil Services and returned to India to, to participate in the freedom movement. तो हम लोगों ने पढ़ा था ना कि Netaji was a brilliant student, चूँकि वो एक ब्रिलियंट, तेज, तीक्ष्ण बुद्धि के विद्यार्थी थे, तो उन्होंने आई सी एस का एग्जामिनेशन पास कर लिया और उसके बाद उन्होंने आई सी एस की सर्विस ज्वाइन भी की, लेकिन उन्होंने जल्दी ही उसमें से रिजाइन कर दिया और वो वापस इंडिया आ गए। और यहाँ आकर के उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम को, फ्रीडम मूवमेंट को, स्वतंत्रता संग्राम के लिए जो आंदोलन, जो लड़ाई लड़ी जा रही थी, उसमें उन्होंने अपनी भागीदारी शुरू की। He was very much influenced by the nationalist Deshbandhu Chittaranjan Das, his political guru. और बताते हैं कि वो राष्ट्रवादी देशबंधु चितरंजन जी से बहुत प्रभावित थे, उनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और उन्हीं को उन्होंने अपना राजनीतिक गुरु बनाया हुआ था। He motivated the people to join the freedom struggle. Subhash Chandra Bose ji ने बहुत सारे लोगों को मोटिवेट किया, इंस्पायर किया, प्रोत्साहित किया कि आप सबको देश की स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होना चाहिए। Subhash Chandra Bose strongly opposed British rule through the newspaper called Swaraj. Subhash Chandra Bose ji ने उस समय एक अखबार भी निकाला जिसका नाम था स्वराज, और इसके जरिए उन्होंने अंग्रेज़ों के शासन का, ब्रिटिश रूल का पुरजोर विरोध किया, पूरा विरोध किया। He went away to Singapore and formed his own Indian National Army I N A, also known as Azad Hind Fauj. आगे चल कर के Netaji Subhash Chandra Bose सिंगापुर चले गए और वहाँ जाकर के उन्होंने I N A, Indian National Army, जिसका नाम आज़ाद हिंद फौज भी कहते हैं, इस नाम से उन्होंने सेना वहाँ पर गठित की अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए। He gave the slogan to his army. उन्होंने अपनी आर्मी को, अपनी सेना को एक नारा दिया। क्या क्या नारा दिया उन्होंने? उन्होंने नारा दिया दिल्ली चलो एंड जय हिंद। He inspired his army through his great words. और चूँकि वो बहुत ही अच्छे स्टूडेंट थे, बहुत अच्छे मोटिवेटर थे, बहुत अच्छे लीडर थे, तो वो अक्सर अपनी सेना को इंस्पायर किया करते थे और अक्सर उन्हें उनकी हिम्मत बढ़ाने के लिए, उनको प्रेरित करने के लिए बहुत अच्छी अच्छी बातें कहते थे। जैसे उन्होंने कहा कि give me blood and I will give you freedom. उन्होंने कहा कि give me blood and I will give you freedom, tum mujhe khoon do, main tumhe azadi dunga. To make his motherland free from the rule of the Britishers. और ऐसा उन्होंने क्यों किया था? क्योंकि वो अपनी मातृभूमि यानी भारत को ब्रिटिश लोगों के शासन से आज़ाद कराना चाहते थे। It is believed that Netaji died in a plane crash in Taiwan in nineteen forty five, but the mystery of his death is still unsolved. ऐसा विश्वास किया जाता है कि एक प्लेन क्रैश में, एक हवाई जहाज़ की दुर्घटना में netaji की मृत्यु उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में ताइवान में हो गई। लेकिन ये अभी भी मिस्ट्री है, रहस्य है, और उनकी मृत्यु का ये जो रहस्य है, ये जो पहेली है, ये अभी भी सही तरीके से सॉल्व नहीं किया जा सका है। Netaji will always be alive within the heart of every Indian as an everlasting inspiration. लेकिन netaji आ, हर एक भारतीय के हृदय में हमेशा के लिए जीवित रहेंगे, क्योंकि उन्होंने इतना प्रेरणादायक काम किया है, इतनी प्रेरणा भरी बातें की हैं, जिसकी वजह से वो हमेशा याद किए जाएंगे, अमर रहेंगे। ठीक है, तो बच्चों इस तरीके से ये चैप्टर आपका यहाँ पर ख़त्म होता है। अब एक बार हम लोग कुछ न्यू वर्ड्स के बारे में देख समझ लेते हैं कि आखिर क्या क्या वर्ड्स इस चैप्टर में कहा जा रहा है, उनका क्या मतलब है, कैसे इस्तेमाल करना है। So the first word is freedom fighter, स्वतंत्रता सेनानी। ब्रिलियंट, प्रतिभाशाली। रिजाइंड, रिजाइंड का मतलब होता है इस्तीफा देना।
इन्फ्लुएंस, प्रभावित किया, प्रभावित करना। नेशनलिस्ट का मतलब होता है राष्ट्रवादी, है ना। और मोटिवेट करने का मतलब अभिप्रेरित करना। स्ट्रगल, स्ट्रगल का है संघर्ष करना। अपोज्ड, अपोज करने का मतलब होता है विरोध करना, अपोजिशन मतलब विरोधी। अनसॉल्व्ड, सॉल्व हो जाना मतलब सुलझ जाना, अनसॉल्व मतलब अनसुलझा हुआ। एवरलास्टिंग मतलब ऐसी चीज़ जो परमानेंट है, स्थायी है, जो कभी मिट नहीं सकती, that is everlasting. तो बच्चों इस तरीके से आज मैंने आपका ये जो चैप्टर डिस्कस किया जिसका नाम था netaji Subhash Chandra Bose, ये लेसन नंबर फोर्टीन था। और ये लेसन उन बच्चों के लिए है जो UPBoard का class seventh, class six, U P board से Class6 की पढ़ाई कर रहे हैं, तो उनकी जो English की किताब है rainbow सिक्स, उसी का ये चैप्टर था। तो जल्दी ही हम लोग इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर सेशन के साथ में फिर से आपसे मिलेंगे। आप मेरे चैनल का नाम याद रखो, इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आगे चल कर के इस पर आपको काफ़ी सारे पढ़ाई के लेक्चर्स मिलने वाले हैं, जिसे सही से इस्तेमाल करके आप अपनी पढ़ाई में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हो। ठीक है, फिर मिलते हैं।